So hey guys, welcome back to our channel, एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागते, ये वीडियो आप तक पहुँचा है, तो जरूर आप भी परेशान होंगे मीशो में अपना सिपिंग एड्रेस चेंज करने में, दोस्तो मीशो में लगबख 120 मिलियन से भी जादा एक्टिव यूजर है, दोस्तो इन बहुत सारी यूजर कम्प्लेन करते हैं कि उन्हें अगर कोई प्रोड़क्ट और करना है, एक नए एड्रेस पे, या फिर किसी और के लिए कोई प्रोड़क्ट और करना है, तो उन्हें एड्रेस चेंज करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता, या फिर वो खुद का ही क तो दोस्तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे आप मिश्व एप्लिकेशन में कैसे अपने अड्रेस को चेंज कर पाएंगे या फिर किसी और के लिए अगर आप और करना चाहते हैं कैसे आप उनका अड्रेस देके आप कोई भी प्रोडॉक्ट कैसे ओर करेंगे इस वीड आना दोस्तो कोई भी एप्लिकेशन के बारे में अगर मैं वीडियो बनाता हूँ तो मैं हमेशा रिकमेंट करता हूँ आप पहले जाके प्ले स्टोर में उपन करके आप उस एप्लिकेशन को अप्टुडेट कर ले तो यहां पर मैं मिश्व एप्लिकेशन को उपन कर लेता है तो यहाँ पे कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा यहाँ तक कि आप profile setting में जाके भी यहाँ पे भी कुछ address वगरा edit करने का कोई भी option नहीं है यानि कि दोस्तो आप जब मिशो में आप account open करेंगे तभी आप जो address दे पाएंगे उसके बाद आप address को update नहीं कर पाएंगे अगर दोस्तो आपको कोई और address पे या फिर किसी और के नाम पे अगर कोई product order करना है तो simply आपको उस product को select कर लेना है और आपको simply उस product को buy now पे click करना होता है buy now पे click करने के बाद आपको simply यहाँ पे बगेरा जो select करना होता है order बगेरा complete जो delivered select section में आपको आ जाना है जहाँ पे आप address को select करेंगे तो यहाँ पे जब भी आप आजाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो default address होगा वो address यहाँ पे नीचे आपको show करेगा and उसके उपर आपको add new address करके एक नया option मिल जाएगा तो आपको उस option पे आपको click करना है and यहाँ पे आपको जिस address पे आप new product को order करना चाहते हो या फिर अपने ही किसी नय address पे अगर order करना चाहते हो या फिर किसी और के नाम पे order करना चाहते हो तो simply उनका नाम यहाँ पर लिख देना होगा then उनका जो mobile number है वो mobile number आपको यहाँ पर simply दे देना होगा then आपको simply next button पर click करना है next button पर click करने के बाद यहाँ पर automatically आपका pin code and address fetch हो जाएगा तो आप इसे edit भी कर सकते है like मैं यहाँ पर दे दे तो आडाम बेरिया and यहाँ पर विष्ट बिंगॉल then आप यहाँ पर कुछ भी address आप दे सकते हैं यहाँ पर आपको simply नया address को देखे आपको save and continue पर click कर देना होता है तो simply आपको नया address सही से यहाँ पर type करके सब कुछ आपको simply save address and continue पर click कर देना है continue करने के बाद जो नया address आपने दिया है आप यहाँ पर देख सकते हैं यह रहा पुराना address and यहाँ पर मैंने नया address दे दिया है तो दोनों address यहाँ पर update हो गया है तो आप चाहे तो अपना पुराना address पर भी order कर सकते हैं and नया address पे भी आप यहाँ पर प्रोड़क्ट को डिलिवर्ट करवा सकते हैं तो किसी और के नाम पे भी आगर आप यहाँ पर एड्रेस को एडिट करके लिखेंगे तो वह भी आप कर सकते हैं मान लीजे मैं यहाँ पर मेरे वाइफ के नाम पर कोई भी प्रोड़क्ट में और करता दोस्तों अगर आपको ये वीडियो देखे थोड़ा सा भी help हुआ है तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना consider कीजिएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में stay tuned with Rayleigh on us कर दोस्तों अपको ये वाइक और चैनल को ये वीडियो का भी हुआ है